रिसेंटली nse ने एक सर्कुलर पास किया है जहां पर nse ने क्लियरली मेंशन किया है कि मार्केट में जितने भी स्टॉक ब्रोकर्स हैं वो 10 सितंबर के बाद Digital Gold में डील नहीं कर पाएंगे। इसके साथ में 10 सितंबर के बाद आप इन्वेस्टमेंट्स नहीं कर पाएंगे Digital Gold में किसी भी स्टॉक ब्रोकर के through. Hey guys, my name is Vimal और मैं एक फाइनेंस प्रोफेशनल हूँ। हे गाइस, आज के वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ इस अपडेट से क्या क्या फायदे होने वाले हैं, क्या नुकसान होने वाले हैं। इसके साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपने Digital Gold को अपने demat account में Hold किया है तो 10 सितंबर के बाद इसका क्या होगा। जब कभी भी हम लोग गोल्ड में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो यहाँ पर तीन ऑप्शन होते हैं कि हम Digital Gold में इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं, गोल्ड के बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं या फिजिकल गोल्ड में इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। Digital Gold में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए यहाँ पर तीन कंपनी है। फिजिकल गोल्ड में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए हम जाते हैं ज्वेलर के पास। इसके अलावा सोवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए हमें अप्रोच करना होता है आरबीआई को। इसके अलावा जब कभी भी हम लोग Digital Gold में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो यहाँ पर तीन कंपनी होती है जिनके पास से हम लोग Digital Gold जो है वो परचेज करते हैं। सबसे पहली कंपनी है augmont, दूसरी कंपनी है safe gold और तीसरी कंपनी है mmtc। Digital Gold में इन्वेस्टमेंट्स करने के रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाया है बहुत पहले, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसके साथ साथ आई बटन पर क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो को एक बार चेकआउट जरूर करना। देखो, जब कभी भी हम लोग Digital Gold में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो यहाँ पर हम सिर्फ तीन कंपनी के साथ में ही इन्वेस्टमेंट्स करते हैं। Digital Gold में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए काफ़ी सारे सेगमेंट्स हो सकते हैं, काफ़ी सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन फाइनली इन तीन कंपनी के साथ ही इन्वेस्टमेंट्स होता है। तो जो स्टॉक ब्रोकर्स हैं और इसके अलावा काफ़ी सारे नॉन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी हैं, तो बीच में वो एज अ ब्रोकर का काम करते हैं। अब हम आते हैं हमारे मेन रीजन पर कि nse ने बैन क्यों किया स्टॉक ब्रोकर्स को Digital Gold बेचने से। अब nse के इस डिसीजन का मेन रीजन क्या है? क्योंकि Digital Gold एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको Securities and Exchange Board of India भी रेगुलेट नहीं करती है, तो यहाँ पे वैल्यूएशन में काफी ज्यादा प्रॉब्लम आती है। अब हम आते हैं हमारे मेन क्वेश्चन पे कि अगर आपने इन्वेस्टमेंट्स किया है स्टॉक ब्रोकर्स के थ्रू Digital Gold में तो 10 सितंबर के बाद आपके साथ क्या होगा, आपके इन्वेस्टमेंट्स के साथ क्या होगा। अगर आपने भी स्टॉक ब्रोकर के थ्रू Digital Gold में इन्वेस्टमेंट्स किया है तो आपको यहाँ पर डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि जब कभी भी किसी भी स्टॉक ब्रोकर के थ्रू हम लोग इन्वेस्टमेंट्स करते हैं Digital Gold में तो हम लोग स्पेसिफिक कंपनी से गोल्ड परचेज करते हैं, ना कि स्टॉक ब्रोकर के पास से। तो अगर यहाँ पर ये ऑप्शन चला भी जाता है तो आपका जो गोल्ड का इन्वेस्टमेंट्स है, जो Digital Gold का इन्वेस्टमेंट्स है, वो स्पेसिफिक कंपनी के पास सेफ होगा। इसके साथ में अगर आप गोल्ड को विड्रॉ करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं एक रिक्वेस्ट करके। इसके अलावा Digital Gold में काफ़ी तरीके हैं इन्वेस्टमेंट्स करने के। आप यहाँ पे एसआईपी कर सकते हैं, आप यहाँ पे फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं गोल्ड में, और काफ़ी सारे ऑप्शन हैं जो आप चेक कर सकते हैं इन कंपनीज की वेबसाइट्स पर। मैं आपको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर जाके चेकआउट कर सकते हैं कितने सारे ऑप्शंस होते हैं। और अगर मैं इनके रिटर्न्स की बात करूँ तो यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट्स करके काफ़ी अच्छे खासे रिटर्न्स जो हैं वो जनरेट कर सकते हैं। अगर आप गोल्ड से भी ज़्यादा रिटर्न्स कमाना चाहते हैं तो आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं स्टॉक मार्केट में, और इसके साथ साथ आप क्रिप्टो करेंसीज में भी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट्स किस एप्लीकेशन से करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसके साथ साथ आई बटन पर भी है, तो आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं और इन्वेस्टमेंट जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं।
अगर आपके पास demat account नहीं है तो demat account की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो demat account ओपन करके भी आप शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। होप करता हूं कि आपको आज की वीडियो से nse के इस अपडेट के बारे में, इस सर्कुलर के बारे में काफ़ी कुछ पता चला होगा। और अगर आपने कुछ नया सीखा है इस वीडियो से तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसके साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में, जहां पर हम लोग बात करेंगे एक ऐसी कंपनी के बारे में, एक ऐसी टेक्निक के बारे में जिससे आप फाइंड आउट कर सकते हो कि कौन सी कंपनी जो है वो लॉस मेकिंग है, किस कंपनी में लॉस हो सकता है, आप वो फाइंड आउट कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।